नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं technical sagar यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अभिषेक सागर और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप noise cancellation कर सकते हो। आप अपनी कोई ऑडियो अगर बाहर, घर के बाहर रिकॉर्ड करते हो या ऐसे आसपास में करते हो जैसे बहुत साउंड ज़्यादा है जहाँ पर, या कोई मशीनें चल रही हैं, हवा तेज़ चल रही है, ऐसी जगह पर अगर कोई साउंड रिकॉर्ड करते हो तो आप कहीं अपलोड करते हो या किसी को सुनाते हो तो अच्छी नहीं लगती है। पीछे से बैकग्राउंड हवा चल रही है, कोई कुत्ते भौंक रहे हैं, फ़ैन चलने की आवाज़ आ रही है, तो ऐसे केस में हमें वो जो नॉइस है वो हटानी पड़ती है। अगर मेरी आवाज़ थोड़ी अभी ख़राब लग रही है आपको तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, उसके लिए मैं अभी से आपसे माफ़ी मांगता हूँ। चलिए, तो हाँ, मैंने ये पर यहाँ पर एक ऑडियो फाइल रिकॉर्ड की हुई है अपने बाहर जाके घर से, ताकि इसमें अच्छे से जो बाहर की <laughs> आवाज़ें हैं वो आ सकें। और मेरे पास एक सॉफ्टवेयर है ऑडासिटी, ये फ्री मिल जाता है, आप इसको गूगल पर लिख दीजिए, ऑडासिटी डाउनलोड करने का जो लिंक आपको आराम से मिल जाएगा। ठीक है, अब ये जो मेरी वॉइस है इसको हम ऑडासिटी से खोलेंगे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे करना है। ठीक है, देखिए ये एक ऑडियो फाइल है, पहले इसको प्ले कर लेते हैं और देखते हैं कि कैसे है।
यह ऑडियो noise cancellation ट्यूटोरियल के लिए रिकॉर्ड की जा रही है। इस ऑडियो के बाद मैं एक खाली जगह छोड़ूंगा जो कि बताएगी कि अभी हमारे आसपास में कितनी नॉइस है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं जहां पर मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं वहां पर भी वो आ रही है, नॉइस आ रही है। ठीक है, तो हमें यही नॉइस, पीछे की जो हवा है और पीछे की जो मशीन चलने की आवाज़ है, इसी को हटाना है। अभी हम कैसे हटाएंगे? सबसे पहले हम इस सॉफ्टवेयर को ये बताएंगे कि आखिरकार वॉइस जो नॉइस है, वो जो फालतू की आवाज़ है वो है क्या, क्योंकि अब कंप्यूटर को तो नहीं पता है ना कि हमारी आवाज़ कौन सी है और बाहर की जो डिस्टर्बिंग आवाज़ है वो कौन सी है। तो सबसे पहले हम ऐसी जगह को मार्क कर लेंगे जहां पर हम नहीं बोल रहे हैं। ठीक है, तो देखिए ये जो जगह खाली है, यहाँ पर मैंने खाली जगह छोड़ी है, यहाँ मैं कुछ बोल नहीं रहा हूँ, तो मैं इतने एरिया को मार्क कर लूंगा। ठीक है, इस वाले टूल से इसको यहाँ मैं सिलेक्शन टूल से इतना मार्क कर लूंगा और मैं कंप्यूटर को बताऊंगा कि ये जो है यही नॉइस है, यही हटानी है। तो पहले हम इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ पर नॉइस हटाने का ऑप्शन होगा, हाँ नॉइस रिमूवल, इस पर क्लिक करेंगे और लिखेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, सॉरी, गेट नॉइस प्रोफाइल पर कर दिया। अब कंप्यूटर को ये पता चल चुका है कि जो नॉइस है, जो फालतू की आवाज़ है वो कौन सी है। अब इसे हम ऐसे कैंसिल कर देंगे और इसको सारे को हम मार्क कर लेंगे। ठीक है, जिस जिसकी हमें नॉइस हटानी है सारे को मार्क कर लिया। अब दोबारा जाएंगे इफेक्ट पर और नॉइस रिमूवल पर जाएंगे दोबारा, और यहाँ पर अब कंप्यूटर को पता चल चुका है कि जो फालतू की आवाज़ है वो कौन सी है। तो अभी हम जस्ट इसे ओके दबा देंगे, तो आप देख सकते हैं ये प्लेन हो गई। तो जो फालतू की जो नॉइस थी बैकग्राउंड की वो काफ़ी हद तक हट हट गई होगी। जैसे कि ये फ्री सॉफ्टवेयर है तो इसकी कुछ लिमिट्स हैं, लेकिन फिर भी अगर नॉर्मल कोई भी ऑडियो है उसकी नॉइस हटाने के लिए बहुत अच्छा है। studio जैसी क्वालिटी तो नहीं आएगी, अब जाहिर सी बात है अपने फ़ोन से रिकॉर्ड किया है मैंने। चलिए फिर भी सुनते हैं।
यह ऑडियो noise cancellation ट्यूटोरियल के लिए रिकॉर्ड की जा रही है।
इस ऑडियो के बाद मैं एक खाली जगह छोड़ूँगा जो कि बताएगी कि अभी हमारे आसपास में कितनी नॉइस है।
देखिए बिल्कुल गायब है नॉइस।
हम इस नॉइस को कैंसिल करने की कोशिश करेंगे।
तो गाइज ऐसे जो है noise cancellation किया जाता है। अगर एक youtuber हैं आप या कुछ चीज़ें रिकॉर्ड करते हैं, आपके घर में तेज़ पंखा चल रहा है, तो उस पंखे की आवाज़ को आप ऐसे ही अपनी ऑडियो से हटा सकते हैं। उसके बाद आप एक और चीज़ कर सकते हैं, अगर noise cancellation के बाद जो आपकी आवाज़ है वो धीमी हो जाए, कम हो जाए, तो आप इसे मार्क करके इफेक्ट में जाके एम्पलीफाई कर सकते हैं। इससे आपकी आवाज़ जो है और ज़्यादा मतलब लाउड हो जाएगी, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे कैसे noise cancellation किया जाता है। मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा सर हमें बताइए pankhe ki awaj ये सब चीज़ें कैसे हटाई जाती हैं। मैंने आपको बता दिया, मैं खुद भी यही तरीका इस्तेमाल करता हूँ। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.